क्या गलतियां करी हैं, का चैनल इतना डाउन चला गया। हम ब्लैकबेरी था, फ्लाइंग बीस्ट Sorav joshi की तरफ uk07 Rider को निखिल को अपना चैनल क्विट कर देना चाहिए। हाँ जी, good morning, welcome back to the new episode. आज की वीडियो में कोई व्लॉग नहीं होने वाला यार। एक दो दिन से बहुत ज़्यादा बारिश का मौसम हो रहा था, गर्मी तो कुछ अलग ही लेवल की पड़ रही है, बट पता नहीं क्यों। कुछ खास वीडियो बनाते हैं, वीडियो वगैरह तो अपलोड करनी पड़ेगी। फिलहाल चलते हैं अपने सेटअप पे, वही चल के बात करते हैं तुमसे। हाँ जी, तो दिल पे हाथ रख के मेरे एक सवाल का जवाब देना कि अगर मैं तुमसे पूछूँ कि इंडिया का सबसे पहला व्लॉगर कौन है, अगर आपने कहीं देखा हो या ना देखा हो, बट दिल में हाथ रख के सोचो तो दिमाग में सिर्फ एक ही चीज़ आती है, वो है MumbikerNikhil. I know काफ़ी लोगों के साथ ऐसा नहीं होता होगा, बट मेजॉरिटी ऑडियंस के दिमाग में यही आता है। मुझसे भी अगर कोई पूछता है कि इंडिया का सबसे पहला व्लॉगर कौन है, मेरे दिमाग में एक ही चीज़ आएगी, वो है MumbikerNikhil. यार MumbikerNikhil के व्यूज़ देखें फ्लाइंग बीस्ट और Sorav joshi के कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा कम है। इसी बारे में बात करेंगे कि MumbikerNikhil ने ऐसी क्या गलतियां करी हैं, ऐसा क्या किया है कि उनका चैनल इतना ज़्यादा डाउन चला गया। टाइम था कि MumbikerNikhil को इतनी ज़्यादा ग्रोथ मिल रही थी, एक टाइम था जब MumbikerNikhil को इतना ज़्यादा व्यूज़ मिल रहे थे, इतना ज़्यादा ग्रोथ मिल रही थी कि वो इंडिया के सबसे बड़े व्लॉगर थे। तो अब देखा जाए इनकी ग्रोथ में ऐसा क्या हुआ कि उनकी ग्रोथ इतना ज़्यादा कम हो रही है। MumbikerNikhil एक ऐसा क्रिएटर है जिसे आज के टाइम में हर एक क्रिएटर जानता है और कम से कम 90% क्रिएटर का वो इंस्पिरेशन भी है to start vlogging. MumbikerNikhil नाम के क्रिएटर ने मुंबई में कैमरा मार्केट को ज़्यादा बड़े लेवल पर पहुंचाया है, बट स्टिल उसको लोग नहीं देखते हैं। उसका मेजर रीज़न ये है कि मैं आपको ये एग्जांपल के साथ समझाता हूँ। जी, अभी से 9-10 साल पहले की बात करें तो एक कंपनी थी जिसका नाम ब्लैकबेरी था। उसमें एक ऐसा फ़ोन था जो टच और कीपैड दोनों था। लोग पागल थे उसके पीछे। जिसके पास वो फ़ोन है ना, तो मतलब वो उस टाइम का सबसे अमीर बंदा ही होगा जो उसे अफोर्ड कर सकता होगा। वो उस टाइम पे शायद चालीस हज़ार के आसपास आता होगा। आज के टाइम से देखा जाए तो कम से कम एक डेढ़ लाख के आसपास वो फ़ोन होगा। अभी भी वो मौजूद है मार्केट में, बट अब उसे कोई नहीं लेगा। ऐसा क्यों हुआ कि ब्लैकबेरी इतना ज़्यादा डाउन चला गया? और मैं तुम्हें बताता हूँ ऐसा क्यों हुआ। तो उस फ़ोन में कुछ ऐसा सीन था कि तुम्हें मतलब पैसे देने पड़ेंगे तब तुम्हें वो एक पिन देंगे, तब तुम किसी से मैसेज वगैरह कर सकते हो। और उस टाइम पे ज़्यादा कुछ और नहीं था, तो इसलिए कि ज़्यादा डिमांड थी, जो अमीर लोग थे वही ज़्यादा अफोर्ड कर सकते थे। बट उसके बाद जैसे ही व्हाट्सएप और एंड्रॉयड का फंडा आया, इसकी बिक्री बहुत ज़्यादा कम हो गई। ये चीज़ें व्हाट्सएप फ्री में दे रहा था, क्यों पैसा वेस्ट करें ब्लैकबेरी स्मार्टफोन में, वही चीज़ें एंड्रॉयड भी दे रहा था। तरह से उसकी वैल्यू धीरे धीरे कम होती रही, एंड्रॉयड पे ज़्यादा स्विच होते रहे। कम के बजट में हमें सही चीज़ मिल सकती है, वो ब्लैकबेरी का यूज़ क्यों करे। बस इतना कुछ होने के बाद भी पेड वर्जन चेंज नहीं किया कि उनका मार्केट धीरे धीरे ख़त्म हो गया। ख़त्म होने का कारण सिर्फ और सिर्फ ये था कि कुछ नया ना करना, कुछ नया इनोवेशन ना करना। अगर आपके कोई कंपटीशन में है तो वो तो ऊपर जाएगा ही। और यही कुछ हुआ हमारे व्लॉगिंग वर्ल्ड में, जैसे कि MumbikerNikhil ने 2015 2015-16 में मोटो व्लॉगिंग में इतनी अच्छी ग्रोथ बना ली थी, बट जैसे ही 2020 का लॉकडाउन लगा, Mumbiker nikhil जो उस टाइम पे ट्रैवल व्लॉग बनाया करते थे, लाइफस्टाइल दिखाते थे और उनकी वीडियोस पे व्यूज़ मिलियंस में आते थे, बट यार सीधी सीधी भाषा में बोलूँ तो जहाँ उनकी वीडियोस में 9 से 10 लोग उनके साथ रहा करते थे, अब वो 2020 के लॉकडाउन की वजह से अकेले पड़ गए और धीरे धीरे लोगों का इंटरेस्ट उन पे से ख़त्म होने लगा और लोग धीरे धीरे शिफ्ट हुए फ्लाइंग बीस्ट और Sorav joshi की तरफ। उन्होंने पहली पहली बार स्टार्ट किया था फैमिली व्लॉगिंग
और एक टाइम पर दोनों व्लॉगर हमसे ऊपर आ गए। सिर्फ Mumbiker nikhil वही चीजें बार बार रिपीट कर करके कर करके अकेले रह के अपना लाइफस्टाइल दिखा दिखा के व्यूज डाउन जाने लगे।
यार अब कुछ लोग ये बोलेंगे कि अब तो वो फैमिली व्लॉग बना रहे हैं, बट अब उनकी वो रीच क्यों नहीं आ रही है, वो व्यूज़ क्यों नहीं आ रहे हैं। तो यार उन लोगों को बता दूं कि ऑलरेडी अब ये सब चीज़ें हो रही हैं, जैसे कि flying beast, Sorav joshi, uk07 Rider, ये सब लोग ये चीज़ कर रहे हैं। सीधी सीधी बात यह है कि जैसे ऑलरेडी ब्लैकबेरी मोबाइल अभी मौजूद है, उसी के साथ साथ मार्केट में कोई नया मोबाइल आ जाए, सेम उसे ही कॉपी करने का ट्राई करे, अब वो नहीं चलेगा, समझ रहे हो। मतलब यह है कि क्या Mumbiker nikhil को अपना चैनल क्विट कर देना चाहिए, उन्हें यूट्यूब क्विट कर देना चाहिए। आपके दिमाग में ये सब चीज़ें आ रही हैं और आप ये सब सोच रहे हो तो आप सबसे बड़े यार वो इंडिया का सबसे बड़ा व्लॉगर है, सबसे बड़ा मोटो व्लॉगर है, बट आज व्लॉगिंग इस मुकाम पे पहुंच चुकी है कि लोग इतना ज़्यादा हाई लेवल पर जा चुके हैं। तो यार हमारे निखिल भाई को अगर हम ब्लैकबेरी मान ले, ब्लैकबेरी अपना कुछ अलग कर दे, कुछ अलग इनोवेशन ट्राई करे, वो वापस आ सकती है मार्केट में। Same Mumbiker nikhil, trust me, अगर Mumbiker nikhil कुछ नया इनोवेशन ट्राई करे तो उन्हें एक साल भी नहीं लगेगा flying beast, Sorav joshi, uk07 Rider को पीछे छोड़ते हुए। जी तो बस यही था आज की वीडियो में। कैसी लगी आपको वीडियो ज़रूर बताना। आप लोग चाहते हो कि मैं ऐसी वीडियो महीने।